जो हम आपके साथ टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो कंज्यूमर सरप्लस होगा। तो मैथमेटिकल Economics के अंतर्गत भी वही थ्योरम काम करेगी, बस इसको हम मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन करेंगे। तो कंज्यूमर सरप्लस में आपने देखा होगा कि एक कंज्यूमर जो होता है वो कितना एक्चुअल में पेमेंट करना चाहता है, ठीक है। हम अधिकतर ये देखते हैं कि एक कंज्यूमर जो होता है, उपभोक्ता जो होता है, वो मार्जिनल यूटिलिटी के बराबर सदैव पेमेंट करना चाहता है। यानी कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की कंडीशन पर कहां पर रहेगा, जहां पर मार्जिनल यूटिलिटी और प्राइस दोनों बराबर हो जाते हैं। This is the equilibrium point of a consumer, ठीक है। अब कंज्यूमर क्या होता है कि कंज्यूमर जब मार्केट में जाता है तो आपने देखा होगा कि बाजार में जाने के परिणाम स्वरूप वो पहली यूनिट के लिए मार्जिनल यूटिलिटी के बराबर देना चाहता है, ठीक है। बट एक्चुअल मार्केट में जो प्राइस होता है वो फिक्स होता है, वो कम है, तो ये आपका प्राइस है पी एक्स के बराबर उसे मूल्य देना पड़ रहा है। तो यानी वो देना कितना चाह रहा है, मार्जिनल यूटिलिटी के बराबर देना चाह रहा है, बट उसे एक्चुअल में देना पड़ रहा है ओ पी एक्स देना पड़ रहा है। तो ये जो आपके पास P x M U x है, ये कंज्यूमर सरप्लस होगा, ठीक है। और जैसे नंबर ऑफ द कमोडिटी वो बढ़ाता चला जाता है तो आपने देखा होगा कि मार्जिनल यूटिलिटी कर्व नीचे की ओर डिक्लाइन करता चला जाता है, ठीक है। ये आपका पॉइंट कौन सा है, ई पॉइंट एक ऐसा मिल जाता है, देखो ई पॉइंट एक ऐसा मिल जाता है जहां पर marginal utility of X price of X के बराबर है, तो ये इक्विलिब्रियम पॉइंट होगा, अर्थात एक उपभोक्ता ओ एक्स कमोडिटी परचेज करेगा, ठीक है। अब ओ एक्स कमोडिटी वो परचेज तो करता है, बट आप उसमें देख सकते हो कि ओ एक्स कमोडिटी परचेज करने के लिए वो ओ प्राइस देता है, यानी आप ये जो आपके पास शेडेड एरिया है, जो मैं आपके साथ शेडेड एरिया दिखा रहा हूं, ये total expenditure of a consumer होगा। आप देख सकते हो क्योंकि आप ये जो आपका रेक्टेंगल दिखाई पड़ रहा है ये total expenditure of a consumer है। लेकिन अगर मैं टोटल यूटिलिटी की मैं बात करता हूं, ठीक है, अगर मैं टोटल यूटिलिटी की बात कर रहा हूं तो टोटल यूटिलिटी कितनी होगी, आप O M U X E और एक्स, ये जो आपके पास, अ, क्या कहते हैं चतुर्भुज बन रहा है, ये चतुर्भुज आपकी टोटल यूटिलिटी है। तो टोटल यूटिलिटी चतुर्भुज आपका रेक्टेंगल आपका ओ X E M U X है। अब देखो ये जो इसका आकार है मार्जिनल ये टोटल यूटिलिटी का, क्योंकि ये चतुर्भुज मैंने कैलकुलेट कर लिया है, तो ये टोटल यूटिलिटी का जो पार्ट है वो ज्यादा है तथा टोटल एक्सपेंडिचर कम है। तो अगर मैं टोटल यूटिलिटी में से एक्सपेंडिचर को माइनस कर दूँ, एक्सपेंडिचर को माइनस कर दूँ तो मुझे कंज्यूमर सरप्लस मिल जाएगा। और यहाँ पर कंज्यूमर सरप्लस ट्रायंगल आपका M U X P X E के बराबर है, triangle M U X P X E के बराबर है। तो Mathematical Economics में हमको ये काम करना होगा कि हमें यहाँ पर टोटल यूटिलिटी को कैलकुलेट करना होगा और उसमें से एक्सपेंडिचर को माइनस करना होगा और इस प्रकार से हमें कंज्यूमर सरप्लस प्राप्त हो जाएगा। तो अब हमको क्या करना पड़ेगा कि यही फंक्शन, ये अधिकतर आपको जो टोटल यूटिलिटी है और ये कंज्यूमर सरप्लस जो निकालने की एक प्रोसेस है, इसको Mathematical Economics में जानने के लिए सबसे पहले हमको इंटीग्रेशन आना चाहिए। क्या आना चाहिए? समाकलन आना चाहिए। तो बेसिक समाकलन आना चाहिए। अगर आपको बेसिक समाकलन आता है तो निश्चित रूप से आप इस प्रकार के प्रश्नों को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए बेसिक समाकलन सीख लेते हैं कि बेसिक समाकलन के अंतर्गत क्या है। तो बेसिक समाकलन के अंतर्गत कैलकुलस जो आपने देखा था, वो जो कैलकुलस है उसका उल्टा होता है, ठीक है। कैलकुलस का उल्टा जो होता है, अवकलन का उल्टा, वो बे आपका होता है। तो जैसे आपने देखा होगा कि y इक्वल टू एक्स की पावर n होती है, आपने देखा होगा। और जब हम इसका अवकलन करते हैं, जब हम इसका अवकलन करते हैं तो इसमें पावर पहले आ जाती है और पावर से एक माइनस हो जाता है। तो हम लिखते हैं क्या कि dy upon d x equal to d upon d x और ब्रैकेट में x की पावर n लिखते हैं। अब हम जब इसका अवकलन करते हैं तो अवकलन में पावर पहले आ जाती है और पावर से एक माइनस हो जाता है। लेकिन अब हम समाकलन की जब हम बात करते हैं तो समाकलन में याद रखना कि समाकलन में जैसे यहां पर माइनस होता है तो वहां पर प्लस हो जाएगा और यहां पर देखिए मल्टीप्लिकेशन होता है तो वहां पर डिवाइड हो जाएगा। तो ये पॉइंट आपका नोट डाउन करना होगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जैसे अवकलन का जस्ट उल्टा आपका समाकलन होगा और जैसे इसमें माइनस होता तो उसमें प्लस हो जाएगी पावर और इसमें मल्टीप्लाई होती, देखिए यहां पर पावर मल्टीप्लाई हो रही है, वहां पर डिवाइड हो जाएगी। तो यानी इसका अगर मैं समाकलन करूंगा तो समाकलन क्या होगा कि आपका समाकलन करने के बाद तो हम लोग इसमें इंटीग्रेशन का सिंबल लगाते हैं और समाकलन का जब हम सिंबल लगाते हैं तो आपका इंटीग्रेशन हो जाएगा x की पावर n, आपके पास dx के रूप में अगर मैं करता हूं तो क्या हो जाएगा, पावर में एक जुड़ जाएगा। अभी तक देखो यहाँ पे घटता था, घटेगा नहीं, इसका अपोजिट चीज होगा। तो यानी x की पावर n प्लस वन और ये जो मल्टीप्लाई होता था वो डिवाइड हो जाएगा अपॉन एन, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारे पास जो पावर होती है इस प्रकार से हम लोग क्या करते हैं इसमें देखते हैं, और यहाँ पर हमारे पास क्या होता है कि इंटीग्रेशन हम लोग कर देते हैं। तो ये पॉइंट हमारे पास बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, और इसके साथ ही साथ हम एक कांस्टेंट जो आपका होता है वो कांस्टेंट पद को हम इसके अंतर्गत लिखते हैं, ठीक है। तो ये कांस्टेंट पद हमारे पास जो होता है वो लिखा जाता है, क्योंकि कांस्टेंट की वैल्यू क्योंकि अवकलन के अंतर्गत तो शून्य हो जाती है, लेकिन समाकलन के अंतर्गत प्लस कांस्टेंट हम लिख देते हैं। अब जैसे हम समाकलन करना चाहते हैं कि x की पावर माइनस वन है, इसका इंटीग्रेशन करना चाहते हैं, तो हम इसका इंटीग्रेशन कैसे करेंगे x के सापेक्ष, तो हम लोग क्या करेंगे, पावर में एक प्लस कर देंगे और जो आपकी पावर है उसको हम डिवाइड कर देंगे, तो ये हमारे पास समाकलन हो जाएगा, प्लस सी हो जाएगा। अब हमारे पास जो होता है ये पावर अपना जो भी हो सकता है, वो जीरो हो जाए वो अलग बात है, मैटर नीचे अपन जीरो हो जाए, तो इस प्रकार से हम समाकलन को आसानी से सॉल्व करते हैं, ठीक है। अब जैसे इसी प्रकार मैं समाकलन करता हूं कि x की पावर फाइव है, अब इसका समाकलन करिए तो इंटीग्रेशन, ठीक है, dx के सापेक्ष करना है, पावर इसमें जुड़ेगी, x फाइव प्लस वन हो जाएगा और यहां पर फाइव प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारे पास क्या हो जाएगा, x की पावर सिक्स हो जाएगी, अपॉन सिक्स हो जाएगा, प्लस सी हो जाएगा। तो ये हमारे पास समाकलन कहलाएगा, दिस इज कॉल्ड समाकलन। तो समाकलन के अंतर्गत जो हमारी पावर्स होती है वो जुड़ती है और जुड़ने के बाद जितनी पावर्स ऊपर होती है उसका हम डिवाइड कर देते हैं, तो ये हमारे पास क्या होता है, समाकलन कहलाता है। एक मिनट, एक कुछ लोग कनेक्ट नहीं हो रहा है, एक मिनट, कनेक्ट कीप कनेक्ट तो है शायद सभी लोग, ओके नो इशू, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग समाकलन कर सकते हैं। तो मतलब समाकलन का एक बेसिक फार्मूला याद रखना कि पावर में एक वन होता है और वही हमको डिवाइड के रूप में आ जाता। तो ये समाकलन का एक बेसिक फार्मूला है, प्लस इसके साथ कांस्टेंट हम लोग लेकर के चलते हैं, ठीक है। अब हम लोग आ जाते हैं कंज्यूमर सरप्लस पर आ जाते हैं, और कंज्यूमर सरप्लस में क्योंकि समाकलन का इंपॉर्टेंट रोल है तो इसलिए मैंने समाकलन आपको बेसिकली बता दिया। जब एक दो बार प्रैक्टिस करोगे तो निश्चित रूप से ये आने लगता है। अब देखो कंज्यूमर सरप्लस की अभी मैंने थ्योरम आपके साथ बताई थी क्योंकि कंज्यूमर सरप्लस के अंतर्गत हमारा जो एरिया होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसमें एक बेसिक इंफॉर्मेशन और हरदम आपको दी जाएगी कंज्यूमर सरप्लस के अंतर्गत कि आपको जो डिमांड लाइन है वो दी रहेगी, ठीक है, डिमांड फंक्शन आपको गिवन रहेगा, ठीक है, प्लस आपको P या X की वैल्यू दी रहेगी, यानी दो इंफॉर्मेशन आपको कंपलसरी है। पहली चीज तो है कि डिमांड फंक्शन या प्राइस फंक्शन आपका गिवन रहेगा, दूसरा P का मान या X का मान गिवन रहेगा। तो ये इतनी इंफॉर्मेशन जब गिवन रहती है तभी कंज्यूमर सरप्लस आप कैलकुलेट कर सकते हो और कैलकुलेट किया जा सकता है, ठीक है। तो चलिए मैं एक स्टेप बाय स्टेप एक, एक कंज्यूमर सरप्लस कैलकुलेट करने जा रहा हूं। बहुत केयरफुली उन चीजों को देखिएगा और बहुत आसानी से अगर एक बार आपने चीजें समझ ली तो निश्चित रूप से आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो मेरे पास एक है अ डिमांड फंक्शन दिया है P equal to thirty five minus two x minus x square. देखो डिमांड फंक्शन गिवन है, कह रहा है कि अगर x का मान कितना दिया है, तीन दिया है, तो बताइए उपभोक्ता का कंज्यूमर सरप्लस कितना होगा, ठीक है। तो कंज्यूमर सरप्लस अब निकालना है। देखो इसमें ती, दो इंफॉर्मेशन है, तो तीसरी इंफॉर्मेशन P का मान आप निकाल लो। P का मान निकालने के लिए x का मान तीन इस उपयुक्त फलन में आप रख दो। तो जब ऊपर वाले फलन में आप x बराबर तीन का मान रखोगे तो आपके पास हो जाएगा p बराबर thirty five minus two x minus x square on putting value x equal to three, तो हमारे पास हो जाएगा पैंतीस माइनस तीन दूनी सॉरी दो गुणे तीन माइनस तीन का स्क्वायर, तो आपका हो जाएगा पैंतीस माइनस तीन दूनी छः माइनस तीन त्रिक का नौ, ठीक है। तो ये आप क्या कहते हैं नौ छः पंद्रह, तो आपके पास ये हो जाएगा बीस, यानी प्राइस जो आपका निकल करके आता है वो बीस निकल करके आता है। तो अब मुझे इस फलन में तीनों इंफॉर्मेशन पता चल गई, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, अब देखो इसके अंतर्गत मैं अगर एक डायग्राम भी आपके साथ मैप करता जाऊं ना तो चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी। ओके, ये मेरे पास है डिमांड फंक्शन, यानी डिमांड फंक्शन क्या है, P equal to thirty five minus two x minus x square, ठीक है। ये आपका डिमांड फंक्शन है। आपका ये नीचे x axis है, ये आपका ऊपर y axis है, ठीक है, अब हमारे पास दिया है कि if P equal to twenty and x equal to three, देखो x इक्वल टू थ्री दिया रहे या p इक्वल टू ट्वेंटी दिया रहे, जो भी दिया रहेगा पहली वैल्यू उसको हम डिमांड फंक्शन में रख करके दूसरी वैल्यू को एक्सेस कर लेंगे। ठीक है, तो एक्सेस कर लेंगे तो निश्चित रूप से अगर मान लीजिए मैं p इक्वल टू ट्वेंटी यहां दिया है, ठीक है, तो इसको रखने के बाद ये हमारे पास x इक्वल टू थ्री ये निकल करके आया। यानी मुझे टोटल जो यूटिलिटी है, अगर मैं तीन यूनिट कमोडिटी का प्रयोग कर रहा हूं तो ओ थ्री, ये थ्री यूनिट का यूज कर रहा हूं तो ये मुझे पूरे एरिया के बराबर, ये एक रेक्टेंगल आप देख रहे हो जिसमें ऊपर से स्टार्ट होता है, इस रेक्टेंगल के बराबर यूटिलिटी प्राप्त हो रही है। अब बट एक्चुअल पेड मैं कितना कर रहा हूं, बीस, यानी ये इस रेक्टेंगल के बराबर मैं एक्चुअल में पेमेंट कर रहा हूं। तो ये जो आपके पास ट्रायंगल है ये कंज्यूमर सरप्लस होगा। ठीक है, अब इसको निकालने के लिए क्या करना होगा, कंज्यूमर सरप्लस बराबर, ठीक है, इंटीग्रेशन ऑफ, किसका इंटीग्रेशन करना है, डिमांड फंक्शन का, याद रखना किसका करना होगा, इंटीग्रेशन ऑफ डिमांड फंक्शन करना होगा। तो डिमांड फंक्शन मेरा है पैंतीस minus two x minus x, इसका आपके पास ये स्क्वायर है, ये है, ठीक है, और इसकी लिमिट्स दी गई हैं, देखो इसकी लिमिट्स दी गई हैं, क्या लिमिट्स दी गई हैं, इस लिमिट का आपको यूज करना, क्या नीचे जीरो और तीन दी गई है लिमिट, ठीक है, तो यानी इसकी लिमिट क्या दी गई है कि जीरो और थ्री का रेंज आपको यूज करना है। ये पॉइंट याद रखना क्योंकि ये फलन किसमें है, एक्स में फलन है। अगर यही फलन पी में होता तो आप ये उसमें जीरो और ट्वेंटी की वैल्यूज यूज करते, ठीक है, माइनस टोटल एक्सपेंडिचर, क्या होगा, टोटल एक्सपेंडिचर होगा, ठीक है, ये पॉइंट आपको याद रखना होगा। तो ये आपको dx के सापेक्ष इसको इंटीग्रेशन करना है, ठीक है, तो dx के सापेक्ष इंटीग्रेशन करना है। ये फलन आपको बनाना अगर आ गया समझ में तो निश्चित रूप से कोई भी बच्चे का कंज्यूमर सरप्लस वाला क्वेश्चन नहीं फंसने वाला है। ठीक है, क्या करना है, सबसे पहले आपको x की वैल्यू निकाल लेना है, p की वैल्यू निकाल लेना है और फिर इंटीग्रेशन करना है डिमांड फंक्शन का, और उसमें x के सापेक्ष, देखो यहाँ पे x लिखा है, x लिखा है, इसलिए x के सापेक्ष इसमें वैल्यूज को minimum value zero, maximum value तीन को रख देना है। और आपका टोटल एक्सपेंडिचर, और टोटल एक्सपेंडिचर आप कैसे कैलकुलेट करोगे, तीन को ट्वेंटी में मल्टीप्लाई कर दोगे, तो क्या होगा आगे, तो इंटीग्रेशन ऑफ थ्री और जीरो। अब हम लोग क्या करते हैं, कि इसको इंटीग्रेट करते हैं। तो इंटीग्रेट करिए तो एक काम करते हैं, जब ये इंटीग्रेशन करते हैं, समाकलन करते हैं, तो ये बिग ब्रैकेट में कन्वर्ट होता है। तो 35, अब 35 के साथ कुछ नहीं है, इंटीग्रेशन होगा तो क्या हो जाएगा, 35x हो जाएगा। ठीक है, देखो कैलकुलर, कैलकु, आपने अवकलन के अंतर्गत क्या करते थे कि अगर 35x का अवकलन करेंगे तो 35 बचेगा। आप यहां से टेस्ट कर लेना कि अगर मैं इसका अवकलन करूंगा तो क्या इतना बचेगा, तो यानी समझ जाना आपका समाकलन सही है। अब हम यहां पर क्या कर देंगे, माइनस टू एक्स है तो हमारे पास क्या हो जाएगा, two x one plus one हो जाएगा। ठीक है, और अपॉन वन प्लस वन हो जाएगा। पावर कि देखो यहाँ पे दिखाई तो पड़ नहीं रही है, तो पावर वन है तो वन प्लस वन हो जाएगा, अपॉन वन प्लस वन हो जाएगा। और इसी प्रकार माइनस इसकी पावर टू है तो एक्स टू प्लस वन हो जाएगा, अपॉन टू प्लस वन हो जाएगा। ठीक है, ब्रैकेट क्लोज करो, मिनिमम वैल्यू जीरो, आपकी मैक्सिमम वैल्यू तीन है, माइनस टोटल एक्सपेंडिचर कितना है, टोटल एक्सपेंडिचर है ट्वेंटी इंटू थ्री, मैंने लिख दिया उसको। ठीक है, चलो इसको और कैलकुलेट करते हैं। तो पैंतीस एक्स, ये दो से ये दो कट गया, तो यानी x की पावर क्या बचेगी यहाँ पर, x की पावर टू बचेगी। यहाँ पर आपके पास क्या हो जाएगा, x की पावर तीन हो जाएगी, तो माइनस x की पावर तीन हो जाएगी अपॉन थ्री। तो ये हमारे पास x की पावर हो जाएगी और इसमें वैल्यूज को हम रख देते हैं जीरो और थ्री और माइनस ये साठ हो जाएगा। अब देखो अगर आप जीरो रखोगे तो वैल्यू जो हो जाएगी सबको जीरो कर देगी, तो यानी हम कंज्यूमर सरप्लस कैलकुलेट नहीं करेंगे, यानी जीरो के लेवल पर हम कंज्यूमर सरप्लस नहीं कर पाएंगे। हम थ्री, जब इसकी में वैल्यू थ्री पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, पैंतीस गुणे तीन माइनस तीन का स्क्वायर माइनस तीन का क्यूब अपॉन थ्री। ठीक है, और इसको करने के बाद इसमें से माइनस सिक्सटी कर दोगे तो अब आपके पास इसका पैंतीस आपका पास हो जाएगा एक सौ पाँच, ये तीन त्रिक का नौ माइनस तीन त्रिक का नौ, तीन सत्ताईस और आपका ये बचेगा नाइन। ठीक है, नाइन माइनस साठ। तो ये आपको इसको जोड़ भाग गुणा कर लीजिए तो आपको मिलेगा ट्वेंटी सेवन यूनिट्स। अब आप कहोगे सर यूनिट्स क्यों होगा, ठीक है, क्योंकि हमने यहां पर इन लिमिट्स का यूज किया था और आपका फंक्शन x के रूप में दिया है, तो इस वाले में यूनिट्स हम नीचे कैलकुलेट कर रहे हैं, इसलिए ये कंज्यूमर सरप्लस यूनिट के रूप में आएगा। लेकिन अगर आपका ये फलन प्राइस के रूप में रहता है, यानी पी अंदर साइड रहता, एक्स बाहर साइड रहता, तो हम इस वैल्यूज को यूज करते, तो वहां पर मुद्रा के रूप में आपको कंज्यूमर सरप्लस मिलती। तो इस प्रकार एग्जाम में आपको कंज्यूमर सरप्लस कैलकुलेट करना आएगा। ठीक है, मुझे लगता है सभी को ये समझ में आ गया होगा।
किसी का कोई क्वेश्चन हो दो मिनट में आप पूछ सकते हो यहाँ पे। अगर किसी का कोई हो प्लीज़ स्पीकर ऑन करके पूछ लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने पढ़ा दिया ना, क्योंकि आपको रिवीजन करने का टाइम मिल जाए। और मैं ट्वेंटी तक टारगेट रखूँगा, आपका सारा सिलेबस कंप्लीट कर दूंगा। किसी को कोई प्रॉब्लम हो?
Sir sir upper limit minus lower limit होता है ना?
हाँ, क्या हुआ फिर से?
Upper limit minus upper limit minus minus lower limit होता है ना?
Upper limit, हाँ, आप देखो ऊपर जो होगी वो जो आपकी एक्स जितनी यूनिट यूज करते हो वो है, और प्रारंभिक यूनिट जो है। इसी तरह प्राइस में भी होगा। क्लियर है ये चीज आपको?
तो पहले सर उप, मतलब ऊपर वाला लिखेंगे ना, तब माइनस करेंगे। मान लेते हैं जीरो की जगह कुछ और रहता तो
जीरो की जगह कुछ और हो ही नहीं सकता है आपका economics में।
मतलब माइनस उसी को करेंगे।
भाई माइनस क्या करेंगे, नहीं समझ में आया, माइनस मुझे नहीं समझ में आया। माइनस में हम हाँ टोटल एक्सपेंडिचर को
अपर अपर लिमिट माइनस ऐसे होता है ना सर?
क्या हुआ
Upper limit minus lower limit होता है
ये हमने हम हम उसका हम रेंज तो आपको पढ़ा नहीं रहे हैं, हम तो कंज्यूमर सरप्लस आपको पढ़ा रहे हैं ना। आप रेंज का फार्मूला बता रहे हो मुझे स्टैटिक्स में मीडियन निकालने के लिए रेंज बराबर maxima limit minus minima limit, आप वहां का फार्मूला यहाँ फिट कर रहे हो। हम्म,
सर, मैक्सिमम मिनिमम।
क्यों वहां पे रेंज जब हम निकालते तो हम वहां की चीज क्यों यहाँ पे इंप्लीमेंट करें ना। यहाँ पर हमारे इंटीग्रेशन में कहता है कि एक लोअर लिमिट होती है, एक अपर लिमिट होती है, और लोअर लिमिट के साथ एक बार हम टेस्ट करेंगे तो लोअर लिमिट के साथ ये पूरा फंक्शन जीरो हो जाएगा, इसलिए अपर लिमिट के साथ कंज्यूमर सरप्लस को निकालना सुटेबल होता है।
ठीक है।
ठीक है, चलो एक और क्वेश्चन देखते हैं। हमारे पास एक कंज्यूमर का यहाँ पर क्वेश्चन अगला है, एक कंज्यूमर का डिमांड फंक्शन दिया है P equal to eighty five minus four x minus x square. ठीक है, ये आपका डिमांड फंक्शन है। अगर देखो पहली कंडीशन है इफ x बराबर पांच तो कंज्यूमर सरप्लस निकालिए। दूसरी कंडीशन दी गई है इफ p equal to चौसठ तो कंज्यूमर सरप्लस निकालिए। यानी आपको पहले x की वैल्यू इस फलन में पांच रख देनी है और यहां पर आपको p की वैल्यू निकल के आएगी।
ठीक है, दूसरे वाले में P की मान यहाँ पे रख देना है और x का मान निकल करके आएगा, और दोनों में कंज्यूमर सरप्लस का मान अलग-अलग होगा। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ द यूनिट दोनों में अलग-अलग हो जा रही है। तो जब नंबर ऑफ द यूनिट अलग-अलग हो जाएगी तो प्राइस निश्चित रूप से प्रभावित होगा, और जब प्राइस प्रभावित होगा तो उपभोक्ता की बचत भी प्रभावित होगी। तो चलिए पहला हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, दूसरा क्वेश्चन आप लोगों के लिए हम दे देंगे। ठीक है, if putting the value of x equal to 5 in the fun-, in the demand function we can get the price। तो जब हमने को ने इसमें 5 का मान रखा तो 5 मान रखने के परिणाम स्वरूप हमारे पास जो वैल्यू प्राप्त हुई <coughs> वो P की वैल्यू 40 प्राप्त हुई। ठीक है, कैसे प्राप्त हुई है वो आप समझ रहे होंगे कि जब मैंने x का मान इसमें रखा, कैलकुलेट किया तो P का मान मुझे 40 हुआ। अब मुझे कंज्यूमर सरप्लस कैलकुलेट करना है, तो कंज्यूमर सरप्लस बराबर मुझे सर ने बताया था कि इंटीग्रेशन ऑफ डिमांड फंक्शन, तो integration of demand function 85 minus four x minus x square bracket close. ठीक है, अब इसकी लोअर लिमिट, तो लोअर लिमिट इसमें क्या हो जाएगी, क्योंकि इसमें हमारे पास x में हरदम हम, क्योंकि फं-, फलन जो हमारा है x में है, तो यानी x 5 है और इसका 0 होगा, तो यानी 0 और 5 होगा, ओके, 0 और 5 होगा। ठीक है, क्यों कैसे निकला वो आप समझ रहे होगे, क्योंकि x की वैल्यू जो मैक्सिमम वैल्यू है वो यहाँ पर 5 दी गई है और हम लोग x एक्सिस पे, क्योंकि फलन हमारा x पे है, minus total expenditure, total expenditure. ठीक है, और टोटल एक्सपेंडिचर कैसे निकालेंगे, प्राइस को क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे। चलो आगे बढ़ते हैं, इसका इंटीग्रेशन करिए x के सापेक्ष, तो क्या हो जाएगा 85x minus four x square upon two minus x की पावर थ्री अपॉन थ्री। ये लो इंटीग्रेशन मैंने कर दिया, और इंटीग्रेशन करने के बाद मैंने अपर लिमिट और लोअर लिमिट को फिर से पुट कर दिया, माइनस टोटल एक्सपेंडिचर में मैंने वैल्यू रख दिया पाँच गुणे चालीस। ठीक है, अब हम क्या करते हैं कि जीरो की वैल्यू रख के कैलकुलेट करेंगे तो जीरो आएगा, इसलिए हम पाँच के साथ काम करेंगे। तो पाँच के साथ जब काम करेंगे तो eighty five minus five into five minus four x का मान है आपका पाँच का स्क्वायर अपॉन दो माइनस पाँच का होल क्यूब अपॉन तीन। ठीक है, ये आपके पास हो जाएगा, और होने के बाद माइनस, आठ पंच, चार पंच, छः बीस, दो सौ हो जाएगा। ठीक है, अब हम इसको जब हम कैलकुलेट करेंगे तो इसको कैलकुलेट करने के बाद हमारे पास आएगा लगभग कैलकुलेट करने के बाद इसको कैलकुलेशंस थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, बट आ जाने आएगा। लगभग 333 के आसपास आएगा। इसको थोड़ा, इसको कैलकुलेट करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो इसको कैलकुलेट करोगे, कुछ कोई बताएगा मुझे कैलकुलेट करके, कैलकुलेटर यूज करिए प्लीज़। इसको तो दो दूनी चार हो जाएगा, आपका पन पचास पच्चीस दून पचास हो जाएगा। तो ये तो यहाँ, ये तो आपका पूरा कंपोनेंट पचास में कन्वर्ट हो जाएगा, फिफ्टी हो जाएगा। यहाँ पे पन पचास पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस बटे तीन हो जाएगा,
तो एक सौ तैंतीस पॉइंट तीन चार।
एक सौ पैंतीस दशमलव
नौ एक सौ तैंतीस दशमलव तीन चार।
एक सौ तैंतीस दशमलव तीन चार माइनस टू हंड्रेड, ठीक है। तो एक मिनट, तो ये आपका देखो इस फंक्शन में थोड़ी प्रॉब्लम ही, वैसे निगेटिव कभी कंज्यूमर सरप्लस नहीं आता, ये मैथमेटिकल थोड़ा सा एक ग्लिचेस मैं कहूँगा इसको। हरदम ये वैल्यू जो होती है वो टोटल एक्सपेंडिचर वैल्यू से रियलिस्टिक जो हमारा अप्रोच है, रेशनल अप्रोच के कारण में आप याद रखना, कभी भी आपसे पूछा जाएगा कौन सा अप्रोच, रेशनल अप्रोच यहाँ पर इसको जस्टिफाई नहीं करता है, क्योंकि यहाँ पे कंज्यूमर सरप्लस निगेटिव में जा रहा बट निगेटिव में नहीं होना चाहिए था, ठीक है। तो बट ठीक है, यहाँ पर जब आपको मैथमेटिकल फंक्शन दिया तो आप माइनस करके माइनस में कंज्यूमर सरप्लस आप निकाल के एग्जाम में रख देना, बट नीचे लिख देना कि this is the rational approach and the answer is not suitable, ऐसे एग्जाम में लिखेंगे, ठीक है। तो मैंने दूसरा क्वेश्चन जो आपके साथ शेयर किया था, ये आपका दूसरा क्वेश्चन है कि अगर P का मान 64 है, तो जब P का मान 64 है तो P का मान आप इस फलन में रखोगे, तो जब इस फलन में आप P का मान रखोगे तो आपको श्रीधराचार्य मेथड यूज करना पड़ेगा। तो जब श्रीधराचार्य मेथड आप यूज करोगे तो इससे x का मान आपको निकल करके आएगा, ठीक है। तो श्रीधराचार्य मेथड से में जब हम इसको यूज करते हैं तो x का मान निकल करके आएगा और फिर वहां से हम कंज्यूमर सरप्लस को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यह मेथड आप यहां पर यूज करिएगा, निश्चित रूप से आपको कंज्यूमर सरप्लस यहां पर कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क था। एक दो क्वेश्चन और मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। Suppose that, okay, if P equal to 39 minus 3x square, if x equal to 2.5, तो कंज्यूमर सरप्लस का मान बताइए। सभी लोग सॉल्व करो और मुझे कंज्यूमर सरप्लस का मान चाहिए होगा प्लीज।